नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो तुला राशि वालों, 22 जनवरी से लेकर के 26 जनवरी का समय, उम्मीद नहीं होगी ऐसा परिणाम आने वाला है। तुरंत ही बैंड-बाजा बुक कर लो, क्योंकि आज से पहले इतनी बड़ी खुशखबरी आपके परिवार में नहीं मिली। आज की वीडियो आपको चौंकाने वाली है, खुद से बहुत ज़्यादा उम्मीदें लगाने वाली है। आप भी अपने आने वाले समय के लिए बहुत उत्साहित हो जाएंगे, क्योंकि ऐसी ऐसी बातें आज हम आपको बताएंगे जो आपके भी चेहरे पर मुस्कान ला देगी। लेकिन हमारे जीवन में जहाँ खुशियाँ आती है वहाँ दुख भी आना शुरू हो जाता है। हम सावधानियाँ भी बताएंगे ताकि खतरों से आप भली भांति दूर रहें। और वीडियो के अंत में मिलेंगे आपको दो ऐसे उपाय जिन्हें अगर सच्ची श्रद्धापूर्वक कर लिया तो बड़ी से बड़ी मुसीबत भी आपके सामने घुटने टेक देगी। बस आपको करना इतना होगा कि शुरू से लेकर अंत तक हमारी इस वीडियो को देखते रहना होगा। लेकिन सबसे पहले महाकाल के सच्चे भक्त अभी के अभी वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय श्री महाकाल लिखें। यकीन मानिए आपके भी सारे बिगड़े काम होंगे। आने वाले इन सात दिनों में समय शानदार है। अगर योग्य वर या वधू की तलाश में आप थे तो अब आपका इंतज़ार खत्म होने वाला है। काफ़ी समय से आपको शादी का लड्डू खाना था। कहते हैं शादी का लड्डू जो खाए वो भी पछताए और जो ना खाए वो भी पछताए। तो आप खा कर के पछताना चाहते थे, तो अब आपके योग्य वर या वधू की तलाश खत्म होने वाली है। भगवान छप्पर फाड़ देने वाले हैं और इतना संस्कारी या जो भी वर वधू आपका रहेगा, पूजा पाठ करने वाला रहेगा, भगवान को मानने वाला रहेगा, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यह खुशखबरी है, आपके परिवार के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। तुरंत बैंड बाजे बुक कर लो, क्योंकि अब विवाह की शहनाइयाँ आपके घर में गूंजने वाली है। अब दोस्तों, कुछ कुछ जीवन में उतार चढ़ाव तो चलते ही रहते हैं। जहां एक और रिश्ता पक्का होने वाला है, वहीं दूसरी ओर जो ऑलरेडी शादीशुदा जीवन में है उनके दाम्पत्य जीवन में कुछ मतभेद उभर सकते हैं। अब ये लोग वो हैं जो शादी के लड्डू को खाकर पछता रहे हैं। कुछ ऐसे हैं जो खाना चाहते हैं और कुछ ऐसे हैं जो खाकर पछता रहे हैं। सीधी और सिंपल बात, आपको करना इतना है कि ससुराल पक्ष के लोगों के साथ विवाद नहीं करना है। कई बार ऐसा हो जाता है कि बातें चुभ जाती है, क्योंकि कुछ कुछ लोग ताने ऐसे मारते हैं, ऐसे मारते हैं कि वो सहन होते ही नहीं है।
अब बदले में हमारे से भी दो बातें मुँह से निकल जाती है और बात बिगड़ जाती है। यहाँ थोड़ा आप संभल कर रहे ऐसे लोगों से जिनकी तो फितरत ही ख़राब है, क्योंकि आने वाले पाँच दिनों में शत्रु पराजित होने वाला है, यानी जो आपसे लड़ाई करने आएगा, आपकी एक खासियत है कि कभी आप किसी का बुरा नहीं चाहते, आपने कभी किसी का अहित नहीं करा या आगे रहकर किसी को नहीं ललकारा, आप अपने काम से काम रखते हैं, लेकिन फिर भी गुप्त शत्रु आपके कामों में टांग अड़ाते हैं, ये बात देखी गई है। तो वहाँ पर दोस्तों आप थोड़े से सावधान रहें, आपकी छवि को प्रभावित करने की कोशिश करेंगे। देखिए, ज़िंदगी में लोग यही करते हैं, जब कोई किसी का कुछ बिगाड़ नहीं पाता तो उसके बारे में अफवाहें फैलाना शुरू कर दो। यही नियति है, यही लोग करेंगे, आपके खिलाफ भी ऐसा होगा। आपको अपनी छवि खुद बनानी है ताकि लोग किसी की बातों पर विश्वास ही ना करें। महत्वपूर्ण मामलों में जीवन साथी का बहुत अच्छा सहयोग आपके पास होगा। और ज़िंदगी में जब बुरा समय आता है, ज़िंदगी में जब टेंशन आती है, चिंता आती है, विकार आते हैं, तब हमें ज़रूरत होती है एक साथ की, और वो साथ आपका जीवन साथी बखूबी निभाने वाला है। तब जो शादी का लड्डू है वो आपको मीठा भी लगेगा और वो काफ़ी आनंदमय है, इसका एहसास भी होगा। विद्यार्थी टीचरों से सहयोग पाने में सफल रहेंगे। कई बार ऐसा हो जाता है टीचर हमें समझाते हैं, हमें कुछ बातें नहीं समझ आती, लेकिन हम महफिल में बोल नहीं पाते कि हमें ये डाउट है। अब जो एक बॉन्डिंग है, एक समन्वयता है, बहुत अच्छी आपकी टीचर के साथ बनने वाली है, जिससे कि आपको एक नए-नए रिजल्ट देखने को मिलेंगे, नए-नए परिणाम देखने को मिलेंगे, जो कि काफ़ी पॉजिटिव होंगे, काफ़ी अच्छे होंगे। नए जॉब की तलाश करने वालों को धैर्य बनाए रखना है, इतना आप ध्यान रखें, क्योंकि ज़िंदगी में भागदौड़ तो होगी ही। हमें इतनी आसानी से फल मिल जाता तो मानव जीवन मिलने का मतलब ही क्या रह जाता, क्योंकि मानव जीवन आपको दो कारणों के लिए मिला है, पहला है भोगने के लिए और दूसरा है भजने के लिए। इन दो के अलावा और कोई कारण नहीं है। अब भोगने के लिए का क्या मतलब है? कष्ट, भागदौड़, मेहनत, स्ट्रगल, ये भोगना है। दूसरा कारण है भजने के लिए। आप भगवान की भक्ति भी जरूर करें। जब ये दोनों कारण सिद्ध हो जाएंगे तो आपकी ज़िंदगी अच्छी हो जाएगी। यदि आप डायबिटीज़ के मरीज हैं तो अपने शुगर लेवल पर खास नज़र रखें। बेहतर यही होगा कि अपनी दिनचर्या को आप अनुशासित बनाए रखें। घर में परिजनों के साथ समय व्यतीत करने का अवसर आपको प्राप्त होगा। योग्य वर या वधू की तलाश समाप्त होगी, ये खुशखबरी हम आपको दे चुके हैं। साथ ही साथ आलस्य से दूर रहने में यदि अगर आप सफल हो गए तो आपके बैंक बैलेंस में इजाफा हो जाएगा, इस बात की गारंटी है।
आप कुछ नई चीज़ों को खरीदने में भी सफल रहने वाले हैं, ये भी बहुत बढ़िया बात है। देखिए, कई बार हमारे सामने हमारी ड्रीम वस्तुएँ होती हैं कि मुझे यार इसे खरीदना है, हम उसे देखते रहते हैं, उसकी चमक को निहारते रहते हैं, एक दिन मैं भी इसे खरीदूंगा, और वो चीज़ हमारी आंखों में बसी होती है कि मैं ये एक न एक दिन लेकर रहूँगा। बस वही चीज़ अब आपके घर आने वाली है। तुरंत बैंड-बाजा बुक कर लो, क्योंकि इससे बड़ी खुशखबरी आपके घर में आज तक नहीं आई। जब हम भी हमारे सपने में जो चीज़ें रहती हैं उन्हें खरीदते हैं तो खुद पर बहुत गौरवान्वित होते हैं, परिवार बहुत खुश होता है। वैसा ही कुछ घर पे माहौल आपके भी बनने वाला है। संभावना पूरी पूरी नज़र आ रही है, ग्रहों का पूरा पूरा साथ है, सूर्य देवता का आशीर्वाद है और चंद्रमा उच्च के हैं, मंगल मार्गी है और केतु तुला राशि में पहुंच चुके हैं। डरने की कोई बात नहीं है, आपके लिए परिस्थितियां काफ़ी अनुकूल निर्मित हो रही है। किसी अज्ञात भय से आप परेशान हो सकते हैं, यहाँ पर आपको थोड़ा सा बचकर रहना है। कई बार ऐसा हो जाता है दोस्तों कि जीवन में आत्मविश्वास कमज़ोर पड़ जाता है कि मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा या मैं ये नहीं कर सकता। अब उस समय अगर कोई अच्छा होगा, कोई आपका शुभचिंतक होगा तो वो आपके अंदर हिम्मत भरेगा, लेकिन अगर आपका पाला ऐसे इंसान से पड़ गया जो आपका अच्छा नहीं चाहता तो वो आपको और डिमोटिवेट कर देगा कि हाँ सही है, तू ये काम नहीं कर पाएगा, तू ये काम मत कर, फालतू में पैसे लग जाएंगे, बर्बाद हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, और वो इंसान आपको और ज़्यादा डिमोटिवेट कर देता है। ऐसे लोगों से आप थोड़ा सावधान रहें इन पाँच दिनों में। हमारे आसपास एक सकारात्मक माहौल होना चाहिए जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ नेवर गिव अप की भावनाएं हो। हम हार नहीं मानेंगे, हम हर हाल में कुछ ना कुछ करके दिखाएंगे, हमें कोई रोक नहीं सकता, हमें कोई टोक नहीं सकता, हम अपनी मर्जी के मालिक हैं, जो चाहे वो कर सकते हैं। अब दोस्तों, आप में से कई ऐसे लोग भी होंगे जो चार लोगों की बड़ी परवाह करते होंगे। इन चार लोगों को कभी किसी ने देखा नहीं है, लेकिन इनकी परवाह सब करते हैं, ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो लोगों की अपेक्षाओं का तो कभी अंत नहीं होता। लोगों को ध्यान में रख कर के अपने काम बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि आज अपनी खुशियों के साथ समझौता तो आप कर लेंगे, लेकिन आने वाले समय में बहुत पछतावा होगा कि मैंने दिल की क्यों नहीं सुनी। वो मत करिए दोस्तों जो लोग चाहते हैं, वो करिए जो आपका दिल चाहता है, क्योंकि लोगों की पसंद को बदलते जरा भी देर नहीं लगती। आपका मन प्रसन्न रहने वाला है, नए कार्यों से आपको धन प्राप्त होने वाला है। अपने महत्वपूर्ण कार्यों को आप समय रहते पूरा कर लेंगे और वरिष्ठ पदों पर बैठे लोगों का बड़ा अच्छा सहयोग आपको प्राप्त होगा। ससुराल पक्ष के लोगों से बड़ा लाभ मिलेगा। विद्यार्थियों को परिणाम खुशी देने वाला होगा। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहेगी। इसमें आपके काम की सराहना होने वाली है, इतना लिख कर रख लीजिए। अब हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं, ये उपाय आपकी किस्मत भी चमका देंगे। सबसे पहला उपाय जो हम बता रहे हैं दोस्तों, वो हनुमान जी महाराज का है। संकट मोचन हनुमान जी महाराज के भक्त इस वीडियो को जरूर लाइक करें और उपाय जरा ध्यान से सुनिए। आपको थोड़ा सा चमेली का तेल लेना है और उसमें सिंदूर मिलाना है। एक लेप तैयार करके हनुमान जी को आप हनुमान जी की जहाँ भी मूर्ति हो, घर घर के पास जहाँ भी मंदिर हो, तो लेपन आपका हनुमान जी के ऊपर इसका करना है, क्योंकि हनुमान जी को सिंदूर और चमेली का तेल बेहद ही प्रिय है। इसे चोला चढ़ाना भी कहते हैं। ये जीवन में आपके बहुत शुभ फल देगा। एक उपाय आप और कर सकते हैं कि आप हनुमान जी महाराज को गुड़ चने का प्रसाद चढ़ाइए, उन्हें ये बेहद पसंद है। मतलब बड़े बड़े भोग के सामने भी गुड़ चने के प्रसाद की महत्ता बहुत ज़्यादा है। और इतना करिएगा कि लगातार 21 मंगलवार तक गुड़ चने का प्रसाद चढ़ाइएगा। बाईसवें मंगलवार को आप हनुमान जी को चोला चढ़वा दीजिए। बस इतना काम करके देखिए ज़िंदगी में, आप भी बोलेंगे गुरुजी ने क्या उपाय बताया था, मेरी तो किस्मत ही चमक गई। तो तुला राशि वालों, आज की वीडियो में हमने बात की थी बाईस से लेकर 26 जनवरी के बारे में। वीडियो आपको पसंद आ गई हो तो लाइक तुरंत ही कर दें, कमेंट बॉक्स में जय माता दी तुरंत ही लिख दें और हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। बहुत बहुत धन्यवाद।